Hey guys, welcome to my channel Teach to Learn. As you know, we have started chapter number 13, Wastewater Story of class 7th NCERT Science और इस चैप्टर की already three to four videos upload हो चुकी हैं। In the previous video we will discuss about waste water treatment plant. अगर आपने अभी तक ये वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से उन्हें देख सकते हैं। प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था कि कैसे लार्ज स्केल पे जो भी वेस्ट वाटर हमारे घरों से बाहर निकल रहा है वो कैसे क्लीन होता है, और हमने ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे से डिटेल में स्टडी किया है। यकीन मानिए अगर आप इसे एक बारी देख लेंगे तो आपको ये टॉपिक बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो आप इस वीडियो को ज़रूर विज़िट करें। तो आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है उसमें थोड़े से छोटे-छोटे टॉपिक हैं, जिसमें हम पहले देखेंगे कि एक्टिव सिटीज़न मतलब कि एक अच्छे सिटीज़न होने का हमारा क्या फ़र्ज़ है, और साथ ही में जो हाउस कीपिंग मतलब जो हमारे घर से कचरा निकलता है उस उसमें हम ऐसी क्या क्या चीज़ें कहाँ कहाँ फेंकें कि जिससे वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट पे ज़्यादा लोड ना पड़े। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Waste generation is a natural part of human activity. जो कचरा फैलाना या कचड़े को पैदा करना, जनरेट करना, ये ह्यूमन एक्टिविटी का एक नेचुरल प्रोसेस है। क्योंकि हम ह्यूमंस हैं, अगर हम कुछ भी काम करेंगे, खाना बनाएंगे तो ऑटोमेटिकली उसका वेस्ट निकलेगा ही, और अगर नहाएंगे, कपड़े धोएंगे तो वाटर में झाग वगैरह मिल के वाटर भी वाटर भी पल्यूट हो गई। तो ये जो वेस्ट जनरेट है ये एक नेचुरल प्रोसेस है ह्यूमन एक्टिविटी की। ह्यूमन जो भी काम कर रहा है उसके लिए ये चीज़ें एक नेचुरल प्रोसेस है। But we can limit the type of waste and quantity of weight waste produced. पर हमारी एक नेचुरल एक्टिविटी तो है, पर हम अपनी ये जो गंदगी हम प्रोड्यूस कर रहे हैं इसको हम लिमिट में प्रोड्यूस कर सकते हैं कि हम जो भी अलग-अलग तरह के वेस्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं उसको लिमिट में प्रोड्यूस करें। जो वेस्ट हम ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहे हैं उसकी क्वांटिटी को हम लिमिट में कर सकते हैं कि हम उसकी क्वांटिटी को, जो वेस्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं उसकी क्वांटिटी ज़्यादा ना हो। अब यहाँ पे आगे बढ़ने से हम पहले देखते हैं कि बूझो ने क्या कहा है कि जो वाटर होता है रिवर के अंदर is clean naturally by the process that are similar to those adopted in a waste water treatment plant. अब इसमें बूझो क्या कह रहा है कि जो नदियाँ हो गई, समुद्र हो गए, उसमें वाटर नेचुरली ही क्लीन हो जाता है और उसमें जो प्रोसेस यूज़ होता है वही प्रोसेस हम वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट में यूज़ करते हैं, उसको आर्टिफिशियली वाटर को क्लीन करने के लिए वही प्रोसेस हम वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट में यूज़ करते हैं, जो नेचर नेचुरली प्रोसेस यूज़ करती है वाटर को क्लीन करने के लिए। Did you know it has been suggested that we should plant eucalyptus tree all along sewage ponds? These trees absorb all surplus wastewater rapidly and release pure water vapors into the atmosphere. अब यहाँ पे इन्होंने एक ट्री के बारे में बात करी है, यूकेलिप्टस ट्री। ये एक नीलगिरी का पेड़ होता है। ये इन्होंने कहा है, जनरली क्या कहा जाता है कि जो समुद्र होगा या फिर नदियाँ हो गई या फिर पॉन्ड्स हो गए, इन सभी के आसपास हमें ये वाला ट्री नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि ये क्या करते हैं, पानी को सोख लेते हैं। पर यहाँ पे ये हमें ट्री लगाने को कह रहे हैं किसके पास, जो भी गंदे पानी का तालाब है उसके पास। क्यों? क्योंकि ये जो गंदे पानी में जो भी वेस्ट वाटर में बाकी सरप्लस मतलब वेस्ट प्रोडक्ट होंगे उनको ये जो ट्री है ऑब्जर्व कर लेगा बहुत ही जल्दी, और जब इसकी ट्रांसपीरेशन होगी तब ये प्योर वाटर वेपर्स एटमॉस्फेयर में रिलीज़ करेगा। तो मतलब जो पॉन्ड्स प्योर हो उनके पास ना लगाएं, पर जो भी गंदे पानी वाली पॉन्ड हो वहाँ पे हमें ये ट्री ज़रूर लगा देना चाहिए। Next, often we have been repelled by offensive smell. अब हमें पता है कि अगर हमें कहीं से भी गंदी स्मेल आए तो हम क्या करते हैं, उससे दूर भागते हैं। अगर हमने कोई भी ओपन खुला हुआ नाला देख लिया तो वो हमें कैसा डिस्कस्टिंग सा लगता है, बहुत ही ख़राब लगता है। और ये सिचुएशन और ही ज़्यादा बुरी हो जाती है, वर्सन हो जाती है, मतलब और ज़्यादा बुरी हो जाती है अगर बारिश हो जाए तो फिर ये जो खुले हुए नाले हैं उनमें से बारिश का पानी ओवरफ्लो करने लग जाता है। We have to wade through the mud pools on the roads. और जब बारिश हुई तो इन्हीं ड्रेन से पानी ओवरफ्लो हुआ और जिसके कारण पूरी रोड पे ही कीचड़ कीचड़ भर जाता है और हमें उसको पार करना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और ये जो सिचुएशन हो जाती है ये बहुत ही ज़्यादा अनहाइजीनिक और अनसैनिटरी कंडीशन इस टाइम पैदा हो जाती है, क्योंकि हमें पता है अगर बारिश हुई है, हर जगह पानी भर गया है, पानी भरने के कारण रोड पे भी सब कीचड़ वगैरह हो गया है, तो ये हमारी हेल्थ के लिए भी अच्छा नहीं है, क्योंकि उन्हीं खुले नालों में ही मॉस्किटोज़ हो गए, मक्खी मच्छर या फिर और भी कई तरह के इंसेक्ट्स ऐसे ही गंदी नालियों में ही पैदा होते हैं, ब्रीड करते हैं और ये हमें बीमार करते हैं। You can be an enlightened citizen and approach the municipality municipality और द ग्राम पंचायत। एक अच्छा नागरिक, एक अच्छे नागरिक होने के हिसाब से हमें क्या करना चाहिए, म्यूनसिपालिटी या फिर ग्राम पंचायत के पास जाना चाहिए और उन्हें इंसिस्ट करना चाहिए कि ये जो भी ओपन ड्रेन्स हैं इन्हें कवर किया जाए। अगर कोई भी sewage किसी पार्टिकुलर घर का, मतलब कि किसी पार्टिकुलर घर का गंदा पानी पूरे नेबरहुड को, पूरे जो हमारा आस पड़ोस है उसको गंदा कर रहा है, तो हमें उन्हें रिक्वेस्ट भी करना चाहिए कि वो अपने गंदे पानी को संभाल के बाहर मतलब उसको डिस्पोज़ कराएँ, क्योंकि ये दूसरों की हेल्थ के लिए भी, दूसरों की हेल्थ पे भी इफ़ेक्ट डाल रहा है। अब यहाँ पे पहली क्वेश्चन कर रही है कि अगर हम जो वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट है उस पर कम लोड कैसे डालें, तो वो तो हम तभी कर सकते हैं अगर हम अपने आसपास की चीज़ों को अच्छे से क्लीन करेंगे। जैसे यहाँ पे इन्होंने ड्रेन का बताया कि हमें उन म्यूनसिपालिटी से कहना चाहिए कि ड्रेन को कवर किया जाए और जो भी किसी के भी पार्टिकुलर, किसी के भी अगर घर से sewage का अच्छे से डिस्पोज़ल नहीं हो रहा है तो उन्हें रिक्वेस्ट करनी चाहिए कि अच्छे से डिस्पोज़ल हो, ये सारी चीज़ें हो गई। और हमें जो गंदा पानी की पॉन्ड्स हैं उनके आसपास यूकेलिप्टस ट्री लगाना चाहिए। तो ये सारी कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जिससे हम वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के ऊपर लोड कम कर सकते हैं। और हम और भी कुछ देखते हैं कि हाउस कीपिंग में, मतलब घर से भी हम कैसे क्या चीज़ें करें कि वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट पे लोड कम पड़े। तो हम ये टॉपिक पढ़ते हैं अब हमारा next. One of the ways to minimize or eliminate waste and pollutants at their source is to see what you are releasing down the day. एक तरीका जिससे हम वेस्ट को कम कर सकते हैं वो क्या है कि हम ये देखें कि हम अपने घरों से सिंक में, हमारे घरों से सिंक में जो हम ड्रेन कर रहे हैं, जो हम फेंक रहे हैं, वो हमारे घरों से क्या जा रहा है। अगर हमें पता होगा कि हम अपने घरों से क्या-क्या चीज़ें फेंक रहे हैं, अगर हम वेस्ट प्रोडक्ट को कम करेंगे तो फिर इससे भी जो वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट है उस पर लोड कम पड़ेगा। सबसे पहला तरीका देखते हैं कि हम कैसे क्या चीज़ें कम अपने घरों से फेंकें कि उस पर लोड कम पड़े। Cooking oil and fat should not be thrown down the drain. अब हमें पता है कि जो कुकिंग ऑयल है और जो फैट्स हैं, मतलब कोई भी ऑयल यूज़ हो रहे हैं, इन सभी में फ़ैट होता है, इन सबको डायरेक्टली हमें ड्रेन में नहीं फेंकना चाहिए। They can be harden and block the pipes. ये बहुत ही हार्ड होते हैं और जिन पाइप से होते हुए जा रहे हैं उसे ब्लॉक कर सकते हैं। In an open drain the fat clog the soil pores reducing its effectiveness in filtering water. जो खुली नालियाँ हैं, अब हमें पता है खुली नालियों में ऐसे सीधा ही पानी क्या बह रहा है, गंदा पानी ऐसे बह जा रहा है, तो कुछ पानी क्या होगा धरती के अंदर भी तो सोख लेगा ना। अगर इसी पानी में ऑयल मिक्स होगा तो जो धरती में सोख रहा है, अब हमें पता है, हमने देखा था कि कैसे नेचुरली वाटर भी क्या होता है, क्लीन होता है। अगर ये डायरेक्टली सॉइल इसे ऑब्जर्व कर रही है तो जो सॉइल के पोर्स होंगे जिससे नेचुरली वाटर क्लीन हो रहा है, इस फैट के कारण वो भी क्या हो जाएंगे, बंद हो जाएंगे, जिसके कारण सॉइल की इफ़ेक्टिवनेस, फिल्ट्रेशन, वाटर को फ़िल्टर करने के लिए जो उसकी इफ़ेक्टिवनेस है वो भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। इसीलिए हमें ऑयल और फैट्स को डस्टबिन में फेंकना चाहिए, ना कि उसको सीधा ड्रेन में सिंक के थ्रू फेंक देना चाहिए। जैसे यहाँ पे इन्होंने दिखाया हुआ है कि हमें उसको सिंक में नहीं फेंकना चाहिए, उसको हमें किस में फेंकना चाहिए, डस्टबिन में थ्रो करना चाहिए। Next, chemicals like paints, solvents, insecticides, motor oil, medicine, ये जो सारी चीज़ें हैं ये सब क्या हैं, इन्हें भी हमें सीधा नहीं फेंकना चाहिए ड्रेन्स में, क्योंकि ये क्या करते हैं, उन माइक्रोब्स को किल कर देते हैं जो वाटर में पैदा होते हैं वाटर को प्यूरीफाई करने के लिए। अगर आपने पिछली वीडियो देखी होगी तो उसमें मैंने बताया था इसमें कैसे कैसे माइक्रोब्स प्रोड्यूस होते हैं ताकि ये वाटर को प्यूरीफाई करें। अगर हम इसमें मेडिसिन फेंक देंगे, इंसेक्टिसाइड्स फेंक देंगे तो ये उन्हीं माइक्रोब्स को किल कर देंगे। इसीलिए हमें इनको डायरेक्टली ड्रेन में नहीं फेंकना चाहिए, इन्हें भी डस्टबिन में हमें फेंकना चाहिए। नेक्स्ट, यूज्ड टी लीव्स, जो भी चाय पत्ती हो गई या फिर बचा हुआ खाना हो गया, सॉफ्ट टॉयज़ हो गए, कॉटन्स हो गए, टावल्स हो गए, ये सारी चीज़ें भी हमें डस्टबिन में ही फेंकनी चाहिए, क्योंकि ये सारी चीज़ें सॉलिड्स हैं और ये जो ड्रेन सिस्टम है उसको पूरा ब्लॉक कर देंगे। इसीलिए अगर ये ब्लॉक कर देंगे तो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ही तो वो बैक्टीरिया ग्रो कर रहे थे जिन्होंने वाटर को प्यूरीफाई करना है। अगर ये वेस्ट ब्लॉक कर देंगे ड्रेन को तो free flow of oxygen possible नहीं होगा। अगर ऑक्सीजन की फ्लो अच्छे से नहीं होगा तो फिर जो भी डिग्रेडेशन प्रोसेस है जिसके थ्रू वाटर प्यूरीफाई हो रहा है और उसके अंदर का जो भी वेस्ट प्रोडक्ट है वो ख़त्म हो रहा है, उसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स खा के ख़त्म कर रहे हैं, ये प्रोसेस भी अच्छे से नहीं हो पाएगा। इसीलिए हमें ये सारी चीज़ें भी क्या करनी चाहिए, डस्टबिन में ही डायरेक्टली थ्रो करनी चाहिए। अब यहाँ पे दो इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, हम उन्हें देख लेते हैं। अब आपको सभी को पता ही होगा कि 2016 में इंडिया की गवर्नमेंट ने एक मिशन शुरू किया था जिसे जिसे क्या कहा गया था, स्वच्छ भारत, जिसके अंदर बहुत ही दो मतलब कई तरह के चीज़ें शुरू की गई, जैसे कि प्रॉपर sewage डिस्पोज़ल की अच्छे से जो भी गंदे पानी का डिस्पोज़ल अच्छे से उसका डिस्पोज़ल हो सके। सभी को टॉयलेट्स प्रोवाइड किए गए ताकि जो हमारा भारत है वो स्वच्छ रह सके। नेक्स्ट क्या है? वर्मी प्रोसेसिंग टॉयलेट। ये क्या है? ये एक ऐसा टॉयलेट है जिसमें जो ह्यूमन का एक्सक्रीटा है उसको अर्थवॉर्म के थ्रू ट्रीट कराया जाता है। और ये जो प्रोसेस है इसे इंडिया में क्या किया गया है? टेस्ट किया गया है। It has been found to be novel low water use toilet for safe processing of human waste. मतलब कि ये जो वर्मी प्रोसेसिंग टॉयलेट है ये क्या है? बहुत ही एक अच्छा प्रोसेस है, इसमें कम वाटर यूज़ होता है और इस प्रोसेस में जो ह्यूमन का वेस्ट है वो ईज़िली सेफली डिकम्पोज हो जाता है। जो ये टॉयलेट है इसका जो काम है बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और हाइजेनिक है, मतलब कि साफ़ सुथरा वाला इस इसका काम है। The human excreta, ये जो ह्यूमन एक्सक्रेटा है जिससे अर्थवॉर्म कन्वर्ट कर रहे हैं वर्मी केक्स में, ये इसको वर्मी केक्स में पूरा कन्वर्ट कर देते हैं और ये फिर यूज़ होता है a source much needed for soil, मतलब कि ये सॉइल के लिए एक मन्योर की तरह यूज़ कर लिया जाता है ह्यूमन एक्सक्रेटा को, जब इसे अर्थवॉर्म पूरा कन्वर्ट कर देते हैं वर्मी केक्स में। तो I hope आज का ये जो टॉपिक था आपको अच्छे से क्लीन हो गया, सॉरी क्लियर हो गया होगा। वीडियो आपको अच्छे से समझ आ गई हो तो वीडियो को लाइक करें, इसे अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कोई भी डाउट हो तो आप उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.